हेलो गईस स्वागत है अपका फैक्ट वाला बंदा में और आज हम बात करने वाले हैं पिरेमिड के बारे में पिरेमिड एक सुन्दर कला कुरूती है जो इजिप में पाई जाती है इजिप में ही नहीं ये दुनिया के कई हिस्सों में भी देखी गई है साउथ अमेरिका, इटली और चाइना यहां बेबी इसके जैसी सुन्दर कला कुरूती देखी गई है आर्टियोलोजिस के हिस्साब से दुनिया की इतनी जगों पे एक जैसी कला कुरूती होना एक महज एक मिस्ट्री है पिरामीड सबसे गहां अनुक है क्योंकि इतारों से अलाइन करते है और इनका रिलेशन एलियन्स के साथ बताया जाता है पिरामीड की चार साइड है पर जब प्लेन से पिरामीड का फोटो कीचा गया तो कुछ अनुका ही नजर आया जिसको हम पिरामीड की एक साइड समझते थे वहाँ पर असल में दो साइड से वो हमें प्लेन की फोटो में दिखाई गया आर्चियोलाजुस tú각स से पिरामीड को बनाने के लिए 2 लियनी स्टों लगे है और पिरामीड में लाइम च्टोंस पत्थर को यूज किया आज के जमाने की क्रेंज सिफ 20,000 किलोग्राम तक ही पत्थर उठा सकते हैं के जमाने में ऐसी कुंसी टेक्नालोजी थी जिसने इतने भारी पत्थरों को उठा के इतना कॉंप्लेक्स स्ट्रक्चर बनाया आर्चियोलोजिस और साइंटिस ने जब पीर तॉनल्स एरेशिंगे लिए थी पर इन तर्नल्स के अंदर गए तब अ तर्वाजे से बन थी लोगों की सबसे टनल इसलिए थी क्यूंकि वह राजा की आत्मा सीधी स्वर्ग में जा सके इसलिए ओट अलसर रखे गए थे आर्चियोलोजिस की हिसाब से पीरामिट के अंद यानि कि कोई मगबर नहीं थे पिरामिट का परपस कुछ और ही था तो तब के जमाने में ऐसी क्या चीज थी जिसने इतना सटिक और इतना अच्छा पिरामिट बनाया गिजा के पिरामिट में स्पीनिक्स नाम का एक स्ट्रक्चर आपको यादी होगा स्पीनिक्स ने स्टैच्चू सिब एकी लाइम स्टोन से बनाया गया है एकी लाइम स्टोन से इतना बड़ा स्ट्रक्चर बनाना एक बहुत बड़ी बात है इस स्ट्रक्चर की जब अच्छे से जाच की गई तो इसके नीचे से भी एक टैनल है इजिब जैसे जगों पे जहा और ये सिप तभी संभव होता जब हेलिकॉप्टर या स्पेस्शिप जाई से कोई चीज रहती। पिरामिट को जब अच्छे से डिस्कवर किया गया तो पिरामिट के अंदर कुछ ऐसी पेंटिंग्स मिली जहाँ पे एलियन जैसी प्रतिकृति मिली। तो क्या तब एलियन्स इस वीडियो को लाइक करो शेर करो इस पर कमेंट ज़रू करो मैं सबकी कमेंट पढ़ता हूँ और चैनल को सस्क्राइब करो और बेल आइकन को दबाओ ताकि मेरे नही वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिले।